आज हम अपना दूसरा लेक्ट्र करेंगे लीनियर रिग्रेशन का किस तरह लीनियर रिग्रेशन को आप मैनुवली फाइंड कर सकते हैं with the help of the least square method जाने ही परला लेक्ट्र करते हैं इसका अच्छा, calculation of the linear regression through the least square method last lecture में आपको समझाया था कि हम linear regression draw किस तरह करते हैं लास्ट में मैंने आपको उसका formula भी बताया था कि किस तरह y hat is equal to b1 plus b not x होता है तो हम उसे calculate करेंगे अच्छा, यह हमारे पास say values है independent variable की 1, 2, 3, 4, 5 और यह dependent variable की 2, 4, 5, 4, 5 यहाँ independent variable पे आप equal interval में इसको independent variable को x-axis पे लिखतेते हैं और इसी तरह y-axis पे equal intervals के अंदर आप इसको dependent variable के लिखते हैं equal variable से मेरा मुराद है कि जैसे 1 और 2 के दरम्यान same gap, 2 और 3 के दरम्यान same gap है इस तरह 3 से 4, 5 से 6 यह आप इसका शुरू में ही graph बनालते हैं यह values लिखते हैं फिर इन values के हिसाब से इसको आप put करते हैं अच्छा उसके बाद जब आपने इकदफ़ा ले लिया तो आप values support करते हैं for example हमारा x-axis 1 था और y-axis पे हमारा 2 था यह independent 1 है dependent 2 है तो इस तरह आप सारे points को 3 और 5 को फिर 4 और 4 को और 5 और 5 को इस तरह आप draw कर लेते हैं जब आप इसको draw कर लेते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपने तमाम observations को जितनी भी आपके पास dependent और independent variable थे उन्हें आपने linear regression के लिए graph में उन observations को place कर लेते हैं यह मैंने observations को place किया यह हमारी 1 & 2 की थी यह हमारी 2 & 4 की है फिर यह हमारी 3 & 5 की है यह वरी 4 & 4 की है इधर से भी 4 और इधर से भी 4 अगली हमारी 5 & 5 की है यह मैंने 5 observation इसके अंदर put कर ली अच्छा उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने independent variable का भी mean निकालना है और dependent variable का भी mean अगर आप इसका mean निकाले 1 plus 2 यह 3 हो गया 3 plus 3 6 6 plus 4 10 10 plus 5 15 15 15 divided by 5 is equal to 3 तो यह उसा 3 यह against the 3 आप जो line लगाते है यह आपका mean है आपके independent variable का इसी तरह यह जो सा dependent variable है इसके अंदर 2 plus 4 6 6 plus 5 11 11 plus 4 15 15 15 plus 4 20 20 divided by 5 is equal to 4 तो यह आपने इस side से draw कर लिया अपने dependent variable तो जहां यह दोनों line एक दूसरे को intersect करती है यह आपका mean आता है dependent और independent दोनों variable का तो यह जो साब देखने है इधर से 4 और इधर से 3 यह आपका mean है अब आपकी observation scattered हुई है और यह आपका mean है इसके बाद आप क्या करना है कि आपने calculate करना है कि आपकी हर observation आपके mean से यह उसी आपका यह mean है इससे कितनी दूर है अच्छा यह जब आपके line draw करते हैं linear की क्योंकि यह positive है इस वेसी हमारी positive line ऊपर की जानीब है जब यह आपने line draw करते हैं इस तरह draw करने आपने यह line कि यह आपको intersect करें इधर आपके mean पे यह इधर जाओ कि mean पे इससे करेंगी तो इधर से य-axis के लिए जाएगी और यहां से यह जहां तक आपकी observation है आप उसको draw करते हैं इससे next जोंसा होता है आप जब इन दोनों का distance मज़र करते हैं कि हर observation का आपके independent variable से कितनी दूर है और आपके dependent variable से कितनी दूर है यह distance आपने हर observation का मज़र करना होत है यह कैसे मज़र करना है कि पहले आपने x-x bar निकालनी है x आपकी 1 है x bar आपकी 3 है 1-3 is equal to minus 2 2-3 is equal to minus 1 3-3 is equal to 0 4-1 is equal to 3 4-3 is equal to 1 and 5-3 is equal to 2 यानि कि आपने इन observation को minus किया है इसके mean से यह इसका mean था यह 3 इसका mean है और यह सारी इसकी observation है अब देखें यह तीसरी observation यहां 0 है इसका मतलब है यह वाली observation जो सी है यह 0 आएगी क्योंकि यह आपके mean के ओपर fall करे इसके अंदर कोई distance नहीं है इसको अब यह minus 2 इसका मतलब है यह mean से minus 2 mean से 2 पीछे है यह mean था आपका 3 का और यहां आपके 2 नंबर पीछे है इसी तरह इसका अगला graph आपने क्या होता है कि आप y minus y बार निकालते है कि y का distance कितना है 2 minus 4 is equal to minus 2 यह आपका 2 था और यहां आपका mean है तो इन दोनों के तरह में distance जो है वो minus 2 है इसी तरह इसम हमारे पास 2 infect 0 आ रहे हैं क्योंकि यह दोनों दो points आपके यह दो observations जो आपकी है यह आपकी mean के line के उपर आ रही है यह इनका mean से distance सिरफ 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 सिफर है इसके बाद आपने क्या करना होता है यह formula गर आपको याद हो y hat is equal to b not plus b1 x यह formula हमने पहले भी मैंने आपको पिछल करते हैं कि इस formula को find करने के लिए क्योंकि आपके पास x की value तो मौझूद है अभी आपने b not और b1 की निकाल लिए आप क्या करते हैं x minus x bar का square लेते हैं इसका minus 2 का square 4 minus 1 का 1 0 का 0 1 का 1 and 2 का square 4 इसके बाद आपने क्या करना है इसको y minus यह जो साब का x minus x bar है इसको आपने multiply कर दे minus 2 into minus 2 is equal to 4 minus 1 into 0 is equal to 0 0 into 1 is equal to 0 1 into 0 is equal to 0 2 into 1 is equal to 2 तो यह आपने 2 इसके निकाल लिए x minus x bar का square निकाल लिया और x minus x bar into y minus y bar की multiplication इसके बाद आप क्या करते हैं कि यह आपका b1 जो सा है यह वाला यह कैसे निकलता है कि आपने इसको डिवाइड कर देना होता है यह उससा आपका x minus x bar into y minus y bar है इसको डिवाइड कर देना होता है x minus x bar के square के साथ तो यह आपका 6 था divided by 10 is equal to minus 6 तो इसका formula क्या होता है? summation of x मैं summation का साइन आना है summation of x minus x bar into y minus y bar divided by x minus x bar का square यह 6 divided by 10 is equal to 0.6 यह 0.6 अब आपके पास x भी मौजूद है b1 भी मौजूद है आपके पास b0 अभी रहता है अच्छा b0 मालूम करने से पहले आपने y hat मालूम करनी है y hat आपकी यह जोंसी होती है यह आपका mean जोंसा है यह आपकी y hat या y bar है यह आपका 4 था यहां आपने इसको 4 प्लेस कर गेना है b0 प्लस 0.6 इंटू 3 अब इसको अगर यहां दोबारा फॉर्मूल लिखा हुए इसका b1 का summation into x minus x bar into y minus y bar divided by summation summation x minus x bar का square यह हमारा 0.6 है था तो hat हमारे पास 4 है b0 हमने मालूम करना है प्लस 0.6 into 3 is equal to 1.8 तो आपके पास यहां 4 भी आ गया यहां आपके पास 1.8 भी है अब आपने सिरफ इसकी y axis पे उसब b0 है यह मालूम करना चाहिए याद रखें कि यहां plus b1 इस लिए है क्योंकि यह positive relationship है अगर यह negative relationship होता तो यहा minus b1 होता यह अब आपने कैसे calculate करना है 4 is equal to b0 4 हमारे पस दिया हुए plus 0.6 into 3 is equal to 1.8 तो आप 1.8 को इस साइट पर भी minus कर देंगे इस साइट पर भी minus कर देंगे जब इस साइट पर minus करेंगे तो 1.8 1.8 कट के सिफर रह जाएगा और 4 में से जब आप 1 minus 1.8 करेंगे तो यह 2. 2.2 तो b0 आपका 2.2 आजाएगा यह देखें यह 2.2 के उपर हुआ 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 है तो आपने यह सही बी नॉट ती मैंने आपको पताया था कि बी नॉट यह आपका y-axis पे जहां से आपकी regression line start हो रहे है यह आपकी देखें यह 2.2 पे start हो रहे है जब आपने drop भी की तो 2.2 पे आए जब आपने मैयर भी किया तो 2.2 पे आए यह उसी b1 होती है यह slope होती है यह slope की value आपकी 0.6 आती आई यह with the help of the formula जो आपने लगाया था तो इस तरह यह आपके पास values आगी b0 is equal to 2.2 यहां से बी नॉट 2.2 किया b1 is equal to 0.6 यह value जो से आपकी slope है इस regression line की slope है यह है 0. 0.6 y hat आपके पास अब कितना आजएगा 2.2 plus 0.6 into x 0.6 into x अगर आप क्या करेंगे इस यह आपका 1.8 है तो 2.2 को आप 1.8 के अंदर multiply plus करेंगे तो यह आपका 4 आजएगा तो y hat भी आपकी यहां से निकालेंगे तो 4 होगी इसको put place करके देखें 0.6 into 3 is equal to 1.8 1.8 plus 2.8 2.2 is equal to 4 तो y hat आपके पास 4 है यह वाली b not आपके पास 2.2 है b1 यह आपकी slope है यह plus b1 है क्योंकि यह positive relationship है तो यह आपकी आ गई है 0.6 और 3 आपका x का mean है यह उसे आपकी x की value आई हुए है तो इस तरह आपका यह answer निकला आता है b not b1 and y bar तो यह हमारा था कि ली स्केर method के ज़री हम किस तरह linear regression को find करते हैं last last week हमारी zoom meeting नहीं हुए तो मैं आप सब की last week की present लगांगा next week हम इंचाला Friday को या Thursday को अभी या Saturday Sunday को हम zoom meeting करेंगे अगर आपको इसकी समझ ना है तो प्लीज ना मुझा मैसेज करते हैं तो मैं आपको दूबारा एक दफार समझा दूँगा thank you class और अपना ख्याल रखियेगा क्राइब प्लाइब क्राइब